हेलो दोस्तों, आप सभी का All About Socius में स्वागत है। और आज हम लोग जिस टॉपिक पे चर्चा करने वाले हैं वो एक बहुत ही महत्वपूर्ण विचारक या विचारिका बोलें या एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट थिंकर हैं हमारे सोशियोलॉजी के सिलेबस के अनुसार। ये हम नहीं कह सकते हैं कि पीजीटी में तो इनका कहीं नाम नहीं है या फिर नेट में कहीं डायरेक्टली इनका नाम नहीं दिया जाता है, लेकिन जब भी अगर महिला अध्ययन की बात करें कि महिलाओं की स्थिति समाज में क्या रही है, या फिर Stand Point Theory की बात करें, Stand Point Theory क्या होती है ये भी हम लोग समझेंगे, तो sharmila rege का नाम जो है वो महत्वपूर्ण हो जाता है। यहाँ पे आप लोग sharmila rege का इमेज देख सकते हैं, ये sharmila rege जी हैं। और इनका अगर जीवन काल की बात करें तो ये 7 अक्टूबर 1964 से लेके 13 जुलाई 2013 तक, लगभग लगभग देखें तो 48 साल तक इनका जीवन रहा, बहुत ज़्यादा दीर्घायु नहीं रहा। तो क्यों ऐसा रहा इसके बारे में भी हम लोग समझेंगे। अगर Stand Point Theory की बात करें, एक बार आप लोग Stand Point Theory क्या होती है ये समझ लेते हैं। तो जैसे मान लेते हैं कि हम समाज में महिलाओं की स्थिति पे अध्ययन कर रहे हैं, मान लेते हैं एक दलित महिला की स्थिति का अध्ययन करना है, तो हमारी स्थिति बहुत अच्छी है और मैं मान लेती हूँ कि अपने आप को कि एक मिडिल क्लास फैमिली से आती हूँ जिनको लगभग लगभग ज़रूरत की हर सुख सुविधाएं उपलब्ध हैं। तो एक जो उपेक्षित वर्ग की दलित महिला है उसकी हम क्या स्थिति को उतनी ही अच्छे तरीके से अध्ययन कर सकते हैं, ये ऐसा नहीं हो सकता है। तो sharmila rege ने कहा था कि अगर हमें उनकी स्थिति का अध्ययन करना है तो उनकी स्थिति को उसी सिचुएशन में समझ के और अध्ययन करना पड़ेगा, ना कि अगर जैसे कि एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल दे दें कि अगर एक हिंदू महिला कोई है और वो किसी दूसरे रिलीजन की अगर महिला की स्थिति का अध्ययन करना चाहती है कि उसकी समाज में स्थिति क्या है, तो वो उतने अच्छे तरीके से उसकी स्थिति या उसके बारे में अध्ययन नहीं कर पाएगी जितना कि उसी रिलीजन से संबंधित कोई महिला यदि अध्ययन करे तो। तो इस प्रकार से देखा जाए तो Stand Point Theory ये कहती है कि हम जहाँ खड़े हैं वहीं से हमको देखना है, जिसका अध्ययन करना है वहीं हम खड़े होके देखें। तो ये कहती है Stand Point Theory और इसमें एक नाम sharmila rege का आता है। एक भारतीय समाजशास्त्री, नारीवादी विद्वान, एक लेखिका थी यह। इनकी महत्वपूर्ण कृति बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, ये आप लोग ज़रूर याद रखिएगा, इसको आप लोग बिल्कुल फॉरगेट नहीं कर सकते हैं। राइटिंग कास्ट राइटिंग जेंडर, ये बुक जो है ये sharmila rege के द्वारा लिखी गई है, बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बुक है। उन्होंने पुणे विश्वविद्यालय में क्रांति ज्योति सावित्रीबाई फुले महिला अध्ययन केंद्र लिंग अध्ययन विभाग का नेतृत्व किया था। उनको 2006 में Madras institute of development studies से विकास अध्ययन में विशिष्ट योगदान के लिए मैलकम आदिशेषिया पुरस्कार भी मिला है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा कि sharmila rege को मैलकम आदिशेषिया पुरस्कार भी दिया गया था। रेगे भारत में अग्रणी नारीवादी विद्वानों में से एक थी, जिनका दलित दृष्टिकोण परिप्रेक्ष्य विकसित करने का काम भारत में वर्ग, जाति, धर्म और कामुकता के सवालों पर नारीवादी बहस को आगे बढ़ाने में महत्वपूर्ण रहा है। अच्छा, यहाँ पे मैं एक बात और बता दूँ कि जैसे कल का लास्ट लेक्चर जो था तो हम लोग उसमें भी देखें कि कंटेंट जो होता है वो जल्दी मिल नहीं पाता है। इसमें भी यदि आप लोग जाएंगे और गूगल करेंगे, विकिपीडिया पे आप लोग देखेंगे तो इंग्लिश में थोड़ा बहुत कंटेंट है भी, हिंदी में बिल्कुल कंटेंट नहीं है। कुछ चार पांच लाइनों में sharmila rege को एक्सप्लेन करके छोड़ दिया गया है। तो आप लोगों को बस मेरा मेन उद्देश्य यही है कि आप लोग इनको समझ लीजिए। मैं भी हिंदी में ऐसा नहीं कह सकती हूँ कि बिल्कुल अच्छे फॉर्म में आ, मैं एकदम शुद्ध हिंदी में लिख सकती हूँ। मैं ऐसा लिखी हूँ, इसका ट्रांसलेट की हूँ जिससे कि आप लोगों को भी ईज़िली समझ में आ जाए। तो ये आखिर में किन किन मुद्दों पे काम की हैं ये आप लोग देख सकते हैं। वर्ग, जाति, धर्म और कामुकता के सवालों को नारीवादी बहस को आगे बढ़ाने में इनका योगदान जो है वो महत्वपूर्ण रहा है। और इनका दृष्टिकोण कौन सा रहा है या परिप्रेक्ष्य कौन सा रहा है, तो ये दलित दृष्टिकोण परिप्रेक्ष्य से संबंधित हैं। शिक्षा जगत के भीतर दलित छात्रों के अधिकारों के लिए लड़ने के लिए रेगे का जो काम है वो भारत में महत्वपूर्ण शैक्षिक सुधार के प्रति उनकी प्रतिबद्धता का प्रमाण है। वो एक लेख में उन्हें फूले अंबेडकरवादी नारीवादी वेल्डर के रूप में वर्णित किया गया है। तो ये अपने आप में इसलिए इम्पॉर्टेंट हो जाता है कि प्रश्न में पूछा जा सकता है कि ऐसी कौन सी विचारिका हैं या विचारक हैं जिनको फूले अंबेडकरवादी नारीवादी वेल्डर कहा जाता है। तो ये हैं sharmila rege, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, जिन्होंने जाति की संरचनात्मक हिंसा और कामुकता और श्रम के साथ इनके संबंधों को नारीवादी विमर्श में लाया था। भारत में महिलाओं के प्रश्न को लेकर उनकी चिंताओं ने इतिहास लेखन के नए और वैकल्पिक तरीकों में बहुत योगदान दिया है, जिससे दलित आवाज़ों और दृष्टिकोणों के प्रति हिंदू राष्ट्र के अंध धब्बों को उजागर किया गया। अर्थात ऐसे जो फैक्ट्स हैं जिनको दबा के रखा गया है कि हमारी सोसाइटी में ये सारी चीज़ें सबके सामने नहीं आनी चाहिए, तो इनको उजागर करने का काम किया है, जिन्हें अक्सर भारत के इतिहास के राजनीतिक परिवेश में उपेक्षित किया गया है।
उनका जोर भारतीय राष्ट्रीयता में बी आर अंबेडकर की केंद्रीय भूमिका को स्थापित करने पर था। आधुनिक राष्ट्र राज्य को आकार देने से यह सुनिश्चित हो गया कि हाशिए से आवाज़ उठती है और समाजशास्त्री लेखिका नारीवादी होने से सार्वजनिक बहस में जो राजनीतिक प्रतिद्वंदिता है और संवाद के लिए वह जगह खुल जाती है जिसे आर्थिक विकास और वैश्वीकरण की बयानबाजी से तेजी से बढ़ावा मिल रहा है। रेगे के प्रमुख ग्रंथों में से एक निबंध की बात आती है, interrogating the thesis of irrational deification. ये जरूर आप लोग याद रखिएगा, मोस्ट इम्पॉर्टेंट दे दिया जाएगा कि interrogating the thesis of irrational deification किससे संबंधित है, तो ये sharmila rege से संबंधित है। पहली बार इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल वीकली में प्रकाशित हुआ था। ये लगभग ये 2008 में प्रकाशित किया गया था। यहाँ पे आप लोगों को इम्पॉर्टेंट ये हो जाता है कि इस टाइप के जो भी फैक्ट्स होते हैं, मुझे नहीं लगता है कि विकिपीडिया में जितने फैक्ट्स दिए हैं उससे बाहर कहीं sharmila rege से पूछा जाएगा। तो मैंने विकिपीडिया पे एटलीस्ट जितने फैक्ट्स दिए हैं उन सबको मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया है। तो sharmila rege को इससे अधिक पढ़ने की आवश्यकता नहीं है अगर हम लोग अपने सिलेबस को देखें तो। अच्छा, यहाँ पे एक और है, volume the hunger of the republic our present in retrospect. तो इसमें इनको फिर से पुनः मुद्रित किया गया था। किसको? इनकी जो ये कृति है interrogating the thesis of irrational deification, इसको। अपने अंतिम प्रकाशित कृति against the madness of Manu, very very important, आप लोग जरूर याद रखिएगा। इसमें इन्होंने किस प्रकार से मनु के जो कुछ नियम और तरीके तौर तरीके हैं उन्होंने उनके द्वारा बताए गए हैं कि ऐसा होना चाहिए, तो इसी के खिलाफ इन्होंने इसमें काफ़ी कुछ प्रतिक्रिया स्वरूप में लिखा है। तो ये बुक अपने आप में इसलिए इम्पॉर्टेंट हो जाती है। इन्होंने इसमें उन्होंने ब्राह्मणवादी पितृसत्ता के खिलाफ उनकी वैचारिक लड़ाई का आह्वान करके महिला आंदोलन में अंबेडकर की भूमिका को केंद्रीकृत करने की मांग की और कैसे जाति व्यवस्था महिलाओं के खिलाफ वर्गीकृत हिंसा के खिलाफ वैकल्पिक इतिहास लेखन पर उनके विशेष ध्यान ने ज्ञान और सांस्कृतिक अभ्यास की स्थानीय और मौखिक परंपराओं को राष्ट्रीय लेखागार बनाने वाली अनुवाद परियोजनाओं के माध्यम से जनता के ध्यान में लाकर नया जीवन दिया है। तो जो अगर देखा जाए तो क्षेत्रीय लेवल पे था या स्थानीय लेवल पे या मौखिक परंपराओं के द्वारा एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी पे की तरफ आगे को बढ़ रहा था, तो उसको एक राष्ट्रीय लेवल पे लाने का, राष्ट्रीय स्तर पे लाने का कार्य इन्होंने किया है। उन्होंने महिला अध्ययन विभाग में बच्चों के लिए एक डे केयर सेंटर की स्थापना भी की थी। 13 जुलाई 2013 को कोलन कैंसर से उनकी मृत्यु हो गई थी। तो ये कैंसर से पीड़ित थी और इस प्रकार से इनकी मृत्यु जो है वो 48 वर्ष की आयु में ही हो गई थी। इनकी कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं, इसको हम लोग देख लेते हैं। Caste and gender, the violence against women in India, sociology of gender, ये इनकी एक बुक है। The challenges of feminist sociological thought, writing caste writing gender, यहाँ पे आप लोग ये इमेज देख सकते हैं, writing caste writing gender, narrating Dalit women's testimonials. तो ये बुक बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, बहुत सारी परीक्षाओं में पूछी गई है। राइटिंग कास्ट राइटिंग जेंडर किसकी बुक है। Savitribai Phule second memorial lecture, ये इतना ज़्यादा हम इम्पॉर्टेंट नहीं कहेंगे। Against the madness of Manu, ये जो बुक है ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर आप लोग याद रखिएगा। इमेज आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं और इससे आप लोगों को एक मन में बोलेंगे माइंड में एक इमेज बन जाएगी कि हाँ ये बुक हमने देखी है, इसका फ्रंट कवर पेज देखा है और ये बुक जो है वो sharmila rege से संबंधित है। सोशियोलॉजी ऑफ जेंडर, ये आप लोग बुक देख सकते हैं। तो इस प्रकार से ये sharmila rege से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण कृतियाँ थी जो कि आप लोगों को याद रखना ही रखना है, ज़्यादा नहीं। Caste and gender, sociology of gender, ये आप लोग देखेंगे कि जेंडर पे इन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया है। तो दलित वर्ग में और उसमें भी जो लिंग विभाजन के अनुसार जो समाज में व्यवस्था देखने को मिलती है उस पर इन्होंने काफ़ी काम किया था। तो caste and gender, sociology of gender, writing caste writing gender, आप लोग देखेंगे तो जेंडर इनके सारे जो बुक्स हैं उसमें आप लोगों को देखने को मिलेंगे। और against the madness of Manu जो है ये तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट बुक इनकी है ही है। तो दोस्तों यदि आप लोगों को मेरा लेक्चर पसंद आता है, मेरा पढ़ाने का तरीका पसंद आता है तो आप लोग कमेंट करके बताया करिए, लाइक किया करिए, अपने दोस्तों में शेयर किया करिए। धन्यवाद।